क्या आपके साथ कोई PAN Card Fraud तो नहीं हुआ? क्या आपके पैन कार्ड पर किसी ने Loan तो नहीं लिया? क्या आपके क्रेडिट कार्ड स्कोर के गिरने की वजह आपका पैन कार्ड की डिटेल्स का मिसयूज होना तो नहीं? आपने देखा होगा कि ना सिर्फ आम आदमी बल्कि सेलिब्रिटी भी इस चीज़ से परेशान है। कहीं ना कहीं हर रोज़ कोई ना कोई केस आता है जिसमें कि पैन कार्ड का दुरुपयोग करके, मिसयूज करके कोई ना कोई Loan ले लिया जाता है। आखिर ये पैन कार्ड का फ्रॉड क्या है और क्यों ज़रूरी है कि हम अपने पैन कार्ड के डिटेल्स को सेफ रखें और क्या तरीके हैं जिससे कि हम पैन कार्ड के फ्रॉड को होने से बचा सकते हैं, क्योंकि ये पैन कार्ड से लिया गया Loan सीधा हमारे क्रेडिट स्कोर पर असर डालता है, जिससे कि ना आगे आपको बैंक की लेन देन में प्रॉब्लम आती है, आपको कोई Loan मिलने में परेशानी होती है और अगर आपका क्रेडिट स्कोर एक लिमिट के सही में भी है तो फिर भी आपका जो इंटरेस्ट रेट है वो बाकी कम कस्टमर के मुकाबले ज़्यादा रहता है। तो आखिर किस तरीके से बचे, किस तरीके से ये फ्रॉड होता है, कैसे हम चेक कर सकते हैं कि हमारे पैन कार्ड पर किसी ने Loan तो नहीं लिया और लिया है तो भरा है या नहीं भरा है, क्योंकि ऑब्वियसली कोई अगर आपके पैन कार्ड से Loan लेता है, दुरुपयोग करेगा तो वो आपके Loan को नहीं भरेगा, जिसका सीधा असर आपके क्रेडिट स्कोर पर पड़ता है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Education and Sarkari Documents पर, जहां पर हम आप लोग के लिए लेकर आते हैं इसी तरीके की और अपडेट्स, जहां पर बात करते हैं हम Education और Sarkari Documents से जुड़ी हुई सभी खबरें। बात चाहे आपके स्कूल के एडमिशन से लेकर आपके जॉब तक की हो या फिर किसी भी Sarkari Documents, PAN, Aadhaar, voter ID, driving licence, passport, ration card या किसी भी सर्टिफिकेट की। तो आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है कि पैन कार्ड से होने वाले फ्रॉड को कैसे चेक कर सकते हैं कि किसी ने आपके पैन कार्ड पर Loan लिया है या नहीं, अगर लिया है तो उसको किस तरीके से रिपोर्ट कर सकते हैं, कहां पर इसकी शिकायत होगी और आगे हमारे साथ कोई फ्रॉड ना हो इससे कैसे बच सकते हैं, कैसे लिया जाता है आखिर ये Loan Fraud को अंजाम कैसे किया जाता है। तो इस तरीके के Loan Fraud को अंजाम देने के लिए जालसाज किसी भी व्यक्ति का पैन कार्ड, मोबाइल नंबर और इंस्टेंट Loan ऐप्स का उपयोग करते हैं। आपको पता ही होगा हैकर बहुत सारे तरीके यूज़ करते हैं, जैसे कि कोरियर कंपनी वाले आपसे कुछ पेमेंट लेते हैं कि आप पाँच रुपये दे दीजिए, आपका कोरियर अटका हुआ है पहुंच जाएगा। वहां पर आप ओटीपी शेयर करते हैं या किसी के नंबर पर आप ओटीपी शेयर करते हैं। या आजकल एक नया स्कैम है जिसमें आपकी कॉल फॉरवर्डिंग के लिए आपको एक कोड दिया जाता है, बोला जाता है इस कोड के बाद इस मोबाइल नंबर को डायल करें, जिससे कि आपके मोबाइल नंबर की सभी कॉल्स उस नंबर पर फॉरवर्ड हो जाती हैं और आपके मोबाइल बैंकिंग से ओटीपी लेकर सारी डिटेल्स जो है चेक की जा सकती है। तो इस तरीके के Loan Fraud को अंजाम देने के लिए आपका पैन कार्ड की डिटेल्स अगर किसी के हाथ लग जाए, आपका मोबाइल नंबर या ओटीपी, और काफ़ी सारी ऐप्स ऐसी भी हैं जहां पर मोबाइल नंबर की भी ज़रूरत नहीं है।
कोई भी मोबाइल नंबर डाल के सिर्फ आपके पैन कार्ड डिटेल्स को डाल के इंस्टेंट Loan लिया जा सकता है। आखिर में प्रॉब्लम आती कैसी है? आपने देखा होगा मार्केट में बहुत सारी छोटी-छोटी ऐप्स हैं जो कि इंस्टेंट Loan प्रोवाइड करती हैं, जो कि एक छोटी मात्रा में होता है, लेकिन अगर आप उसकी ईएमआई पे नहीं करते हैं तो आपकी क्रेडिट स्कोर पर असर डालती हैं। ये छोटे-छोटे Loan अमाउंट होने के कारण किसी भी तरीके की वेरिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती है, सीधा इंस्टेंट Loan जो है मिल जाता है। आपको एक क्रेडिट लाइन दिखा दी जाती है कि आप इतने रुपए तक का Loan ले सकते हैं और वो इंस्टेंट ही आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। क्योंकि इंस्टेंट Loan ऐप्स पर छोटी राशि का Loan लेने से किसी भी वेरिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होगी, तो इसीलिए जो ये जालसाज व्यक्ति है बहुत छोटी-छोटी मात्रा में ही कई Loan ले लेते हैं और इस तरीके से फ्रॉड हो जाता है। तो ये क्या हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमारे नाम पर कोई ऐसा Loan तो नहीं चल रहा जो हमने ना लिया हो? तो आपके नाम पर कितने Loan चल रहे हैं ये देखने के लिए आपको चाहिए आपका cibil score. यहाँ पर आपको अपनी credit report मिल जाएगी। तो इस बात की जानकारी आप अपने cibil score के जरिए ले सकते हैं। आपको बेसिकली आपकी credit report चाहिए जहाँ पर आपको सारे डिटेल्स मिल जाती है, जिसमें आपको पूरी डिटेल मिलेगी, आपके कितने बैंक अकाउंट नंबर हैं, कितने Loan के लिए आपने अप्लाई किए हैं, कितने Loan आपके चल रहे हैं, कितने Loan अभी आपके मिले हैं, कितनी आपकी ईएमआई जा रही है, सब डिटेल्स आपको क्रेडिट स्कोर में मिल जाती है। तो वो हम पूरी रिपोर्ट यहाँ पर देखेंगे कि आप अपने cibil में जो credit report डाउनलोड करते हैं उसको कैसे चेक कर सकते हैं, वो भी सीखेंगे। तो इसके लिए आप आसानी से आपको पैन कार्ड चाहिए अपना, और पैन कार्ड के माध्यम से आप चेक कर सकते हैं। ये भी पता लगा सकते हैं कोई फर्जी Loan तो नहीं चल रहा जो शायद आपने नहीं लिया और जिसका भुगतान नहीं हो रहा। तो credit report जो है क्या होता है? credit report आपके सभी क्रेडिट हिस्ट्री का पूरा का पूरा ब्रीफ होता है। इसको आपके पैन कार्ड से मैप किया जाता है, क्योंकि आप देखोगे बैंक में भी इवन पचास हज़ार से ज़्यादा की पेमेंट के लिए आपका पैन कार्ड चाहिए होता है। कोई भी आप छोटे से छोटा Loan, Loan लो तो आपका पैन कार्ड ज़रूरी है। तो सभी आपकी जो भी क्रेडिट हिस्ट्री है, पैसों का लेन देन आपके पैन कार्ड से मैप होता है। तो रिपोर्ट आपको क्रेडिट स्कोर का ब्रीफ बताती है, जिसमें कि आप सभी Loan की जाँच कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए आप कैसे जाएं? इसमें सबसे जो दो बड़ी दिग्गज कंपनियां हैं वो हैं दोस्तों cibil और एक्सपीरियन। ये भारत में संचालित होने वाली प्रमुख क्रेडिट ब्यूरो है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं से, इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो आपको अपना credit report देती हैं। जो इंस्टेंट Loan आप देखते हो वहां पर cibil या एक्सपीरियंस की बजाय, एक्सपीरियन की बजाय और जो हमारे पास कंपनियां अवेलेबल हैं credit report की वो यूज़ की जाती हैं। लेकिन अगर हम ऑथेंटिक की बात करें और अच्छे किसी बैंक की बात करें तो वो cibil या फिर एक्सपीरियंस से ही आपकी क्रेडिट स्कोर को देखते हैं। बैंक और Loan लेने वाली संस्थान आपकी साख की जांच करेंगी और सुरक्षित वित्तीय लेन देन है कि नहीं आपकी credit report से ही देख पाते हैं कि आपके नाम पर कितने Loan चल रहे हैं। जब भी आपने देखा होगा आप कभी भी Loan की डिमांड करते हैं बैंक से तो बैंक आपको तुरंत बता देता है कि आपके नाम पर इतने सारे Loan चल रहे हैं तो इसको आप कैसे भर रहे हैं, या आपके पास पहले से ये Loan है इसको आप क्लोज करेंगे या नहीं करेंगे, या इन लोन्स के बेसिस पर आपको सिर्फ इतना ही अमाउंट मिल पाएगा। सब सारी जानकारी आपको आपके credit report से ही बैंक को मिलती है। आपके Loan का इंटरेस्ट कितना होगा ये भी आपका क्रेडिट स्कोर डिसाइड करता है।
cibil और एक्सपीरियन उन व्यक्तियों को credit report भी प्रदान करता है जो उनकी तलाश कर रहे हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि बैंक या Loan देने वाली कंपनियाँ ही हमारे क्रेडिट स्कोर को चेक कर सकती हैं, हम खुद भी अपनी credit report को देख सकते हैं, जिसमें कि हमारी Loan हिस्ट्री, हमारे नौकरी के बारे में, हम सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या हम सैलरीड पर्सन हैं, हमने जो भी Loan लिया है हम उसको भर रहे हैं कि नहीं भर रहे हैं, कितने हमारे पास क्रेडिट कार्ड हैं, कितनी Loan की हमने इंक्वायरी की है, हमारी पर्सनल डिटेल्स जैसे कि हमारा नाम, मोबाइल नंबर, एड्रेस, कितने क्रेडिट कार्ड हम यूज़ कर रहे हैं, क्रेडिट स्कोर, सारी जानकारी इससे हमें पता चलती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं cibil की। तो अगर आप अपनी credit report डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप सबसे पहले जाएँ cibil की वेबसाइट पर, cibil डॉट कॉम। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं get free cibil score and report. तो इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपकी कुछ बेसिक डिटेल्स पूछी जाएंगी जिससे कि आप साइन अप कर सकते हैं अपनी रिपोर्ट को डाउनलोड करने के लिए। सबसे पहले आपका ईमेल एड्रेस, फिर पासवर्ड, आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, एक आईडी आपको चाहिएगी तो आईडी टाइप आप सेलेक्ट कर सकते हैं, उसी आईडी का number, date of birth, pin code और मोबाइल नंबर। जैसे ही आप ये डिटेल फिल करते हैं तो एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करेंगे तो आपको ओटीपी फिल करना होगा जो आपकी ईमेल आईडी और आपके मोबाइल नंबर पर होगा। तो आप उसको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करके क्लिक कर सकते हैं। एक बात और मैं आपको बता दूं, मैंने हाल ही में अभी एक Loan के लिए अप्लाई किया और मेरे पास हुआ क्या कि क्रेडिट जो एजेंसी थी उससे जो मुझे credit report आई, जैसे कि आप देखोगे बहुत सारी Loan कंपनियां हैं जो कि आपको बोलती हैं पचास रुपये में आपके पास आपकी credit report आ जाएगी। तो मैंने भी उसी चीज़ को ऑप्ट किया और जब मैंने उसको डाउनलोड किया तो मैंने देखा कि मेरे नाम पर ऑलरेडी एक दो Loan चल रहे थे। तो इसके लिए मैंने उसको रिपोर्ट किया और उन कंपनियों से हमने जाके दोबारा से जो है बात की, क्योंकि जिस एजेंसी ने मुझे Loan देने के लिए रिक्वेस्ट दी थी उसी एजेंसी ने गलती से मेरे मोबाइल नंबर उसकी जगह पर ऐड करके वो Loan मेरे नाम पर चढ़ा दिया। तो अब उसको हटवाने के लिए मैंने पूरा प्रोसेस किया, रिपोर्ट किया और फिर वो चीज़ें हट भी जाती हैं। सेकेंड जो तरीका है वो है एक्सपीरियन। एक्सपीरियन की वेबसाइट पर भी आप जा सकते हैं, एक्सपीरियन डॉट इन। यहाँ पर भी आप देखेंगे फ्री क्रेडिट स्कोर है या फिर गेट योर credit report पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर भी आपको इसी तरीके से साइन इन करना होगा, अपनी डिटेल्स आपको पूरी यहाँ पर मिल जाएंगी। अगर इसके अलावा आप चेक करना चाहें तो इक्विफैक्स है, जो कि जो ज़्यादातर नॉर्मली Loan एजेंसी कंपनियां जो छोटा-छोटा Loan देती हैं वो इक्विफैक्स को यूज़ करती है। ये भी आजकल एक पॉपुलर क्रेडिट एजेंसी है जो कि क्रेडिट स्कोर और रिपोर्ट प्रोवाइड करती है। इसके अलावा एक है सी आर आई एफ, जो कि high mark R B I approved credit bureau based in India है। यहाँ से भी आप अपनी credit report देख सकते हैं। अगर आपको credit report को देखना मुश्किल लग रहा है यहाँ से, तो आप सिंपली एक प्रोसेस कर सकते हैं, एक ऐप डाउनलोड कर सकते हैं जिसका नाम है वन स्कोर क्रेडिट स्कोर। ये वन स्कोर क्रेडिट स्कोर आप इस लोगों को देखते हुए कीजिएगा, वरना ऐसा ना हो कि हमने तो आपको बताया कि आप अपनी credit report चेक कीजिए और आप वहीं पर आपका फ्रॉड हो गया है, किसी के ने Loan ले लिया आपके नाम पर, आपकी डिटेल शेयर हो गई है। तो ये लोगो देख के जरूर आप यहाँ पर इसको डाउनलोड कीजिएगा। इसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाती है कि आपका क्रेडिट स्कोर कितना है और कितने लोन्स आपके नाम पर हैं।
अब इसी ऐप से हम क्यों चेक करें? क्योंकि इस ऐप का जो डाटा है वो आपका किसी भी थर्ड पार्टी के साथ शेयर नहीं किया जाता है। आप देखोगे जब भी आप किसी भी एप्लीकेशन पर लोन के लिए एप्लीकेशन डालते हो या कहीं भी सर्च करते हो, आप देखोगे एकदम से बहुत अचानक से बहुत सारे कॉल्स आपके पास आने लग जाते हैं, या आप अपना क्रेडिट स्कोर चेक कर रहे हो तो भी बहुत सारे कॉल्स आने लग जाते हैं कि लोन की रिक्वायरमेंट है तो लोन ले लीजिए। तो वो इसी तरीके से होता है जब आपका डाटा थर्ड पार्टी के साथ साझा किया जाता है। तो इस ऐप के जरिए आपका डाटा थर्ड पार्टी के साथ शेयर नहीं किया जाता। तो कहने का मतलब ये है कि लॉगिन करने के बाद आपको दुनिया भर के जो लोन ले लो, लोन ले लो का कॉल आता है वो बिल्कुल भी नहीं आएगा, ना ही मैसेज आएंगे। और इतना ही नहीं, अगर आप ऐप डिलीट कर देते हैं तो आपके डिटेल्स आगे इस्तेमाल नहीं की जाए, इसको भी आप हटा सकते हैं। यहाँ पर ये भी ऑप्शन दिया गया है। जो अब देखते हैं कि जो credit report डाउनलोड होती है ये किस तरीके की होती है और किस तरीके से इसमें आप अपनी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। जैसा कि आप ये देखेंगे ये एक सैंपल रिपोर्ट है। यहाँ पर आपका कस्टमर का नाम, उसकी मेंबर आईडी यहाँ पर होती है, किस डेट को किस टाइम को ये डाउनलोड की हुई है वो होती है यहाँ पर डिटेल्स। तो ये कस्टमर का नाम, उसकी डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, तो इनकम टैक्स आईडी क्या है उसकी, यानी कि उसका पैन कार्ड क्या है, और ये मोबाइल नंबर, उसकी फुल डिटेल्स होती है। इसके साथ साथ उसका एड्रेस कब है, कौन सा रिपोर्ट किया गया है, वो पूरी डिटेल्स यहाँ पर होती है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप क्रेडिट स्कोर है कि क्रेडिट स्कोर कितना है कस्टमर का, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके बाद डिटेल्स है ऑल अकाउंट्स, यानी कि आपके पास टोटल कितने अकाउंट्स हैं, एडवांस कितना है आपके पास पैसा भी उसमें, ये पूरी डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई दी जाती है। नेक्स्ट है इंक्वायरीज, यानी कि आपने कितने लोन के लिए इंक्वायरी की है, तो चार लोन के लिए जैसे यहाँ पर इंक्वायरी है, तीस दिन में एक की हुई है और एक पूरे साल में तीन और लोन की इंक्वायरी की गई है। ये पूरी डिटेल्स इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखाई देती है। फिर उसके बाद है आपके अकाउंट्स की डिटेल में यहाँ पर आप देखेंगे कि यह ऑटो लोन की डिटेल है कि जो भी आपने लोन लिए होते हैं, जैसे होम लोन है, कार लोन है, ऑटो लोन है, वो सब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि किस दिन लिया गया है, लास्ट पेमेंट कब होगी, कब इसका क्लोज है, कितना सैंक्शन हुआ था और कितनी कितनी डिटेल्स जो है जा चुकी है वो भी यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। उसके बाद इसी तरीके से कोई पर्सनल लोन है, कंज्यूमर लोन है, उसकी डिटेल्स यहाँ पर दिखाई दे रही है, कितना लोन सैंक्शन हुआ था, कितनी किस्त जा चुकी है, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। उसके बाद यहाँ पर क्रेडिट कार्ड, आपके पास कितने क्रेडिट कार्ड हैं, कितने आप यूज़ कर रहे हैं, कितने लिमिट है, वो भी डिटेल्स आपको पूरी यहाँ पर दिखाई देगी। आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल टाइमली पे कर रहे हैं कि नहीं, वो भी डिटेल्स पूरी यहाँ पर है। तो इस तरीके से आप देखेंगे credit card, housing loan, secure loan, automobile loan, सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो इंक्वायरीज में आपकी ये चार इंक्वायरी जो मैंने आपको बताया था कि चार इंक्वायरी हुई है, तो ये चार इंक्वायरी भी यहाँ पर पता चला गया कि कितने अमाउंट के लिए कितने इंक्वायरी हुई है। तो इस तरीके से आपको पूरी डिटेल पता चल जाती है। और जो भी लोन आपको लगे कि आपके नाम पर नहीं है, जिस भी ऐप पर आप चेक कर रहे हैं वहीं पर रिपोर्ट का ऑप्शन है। जैसे अगर आप इंस्टेंट ऐप पर भी चेक कर रहे हैं वन स्कोर पर, वहां पर भी रिपोर्ट का ऑप्शन है, आप रिपोर्ट कर सकते हैं और वो आपका लोन जो आपके नाम पर नहीं है वहां से हटा दिया जाता है।
इसके साथ साथ आपको क्या करना होगा, जैसे ही आपको पता चलता है कि इस तरीके का फ्रॉड सामने आया है तो सबसे पहले तो आपको अपने बैंक को सूचित करना होगा। जिस भी बैंक के नाम पर आपको ये अकाउंट लोन दिखा रहा है, आप उसके जो है इन्फॉर्म करेंगे। पुलिस की साइबर सेल जो है उसे भी आप शिकायत करेंगे और इनकम टैक्स को भी इसके बारे में जानकारी देंगे। तो फर्जी लोन की शिकायत करने के लिए income tax dot in Intelnet global dot com pan dot A N dot A S P इस पर आप विजिट कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब आगे हमारे साथ ऐसा फ्रॉड ना हो, इस तरीके से बचने के लिए क्या करना है? तो अगर आप इस तरीके के लोन फ्रॉड से बचना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको खुद को सतर्क रहना होगा। इस बात पर विशेष ध्यान देना है कि आपको किसी भी अनजान के साथ बिल्कुल भी अपने आधार या पैन की डिटेल शेयर नहीं करनी है। सामान्य तौर पर लोन लेने के लिए केवल पैन या आधार की ही जरूरत पड़ती है। तो इस फर्जीवाड़े से बचने के कई उपाय हैं। अगर आपको कहीं आधार की जरूरत है भी तो आजकल आप देखेंगे इवन बैंक में भी मास्क आधार कार्ड मांगा जाता है। मास्क आधार कार्ड कैसे डाउनलोड करते हैं इसकी वीडियो भी हमारे चैनल पर अपलोडेड है। मास्क आधार कार्ड वो आधार कार्ड है जिसमें आपके सिर्फ लास्ट के फोर डिजिट विजिबल होते हैं और बाकी सभी जो आगे की डिजिट्स हैं उसमें आपको क्रॉस का निशान बनाया हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा पैन कार्ड की जानकारी भी आप केवल उन्हीं लोगों को दें जिनके साथ आपका वित्तीय लेन देन शामिल हो। किसी भी परिस्थिति में अगर आपको अपना पैन कार्ड या आधार कार्ड की कॉपी शेयर करनी पड़ जाए तो आप देखेंगे हमारे बुजुर्ग या हमसे बड़े जो हैं ज़्यादातर जब भी उनको कोई डिटेल शेयर करनी होती है तो वो क्या करते थे, उस पर उसकी वजह लिख देते हैं कि ये for credit card only, for personal loan only, for home loan only, इस तरीके से। तो यदि आपको भी अपने आधार कार्ड या पैन कार्ड की कॉपी किसी भी काम के लिए इस्तेमाल करनी है तो आप उस पर इस तरीके का ज़रूर लिखें और वो लिखा हुआ आपका कुछ हिस्सा उसके आईडी प्रूफ पर जो आपने कॉपी ली है वहाँ पर भी आए, ताकि इसको किसी और दूसरे काम के लिए यूज ना किया जा सके। इस बात का आप ध्यान रखें। तो ये थी दोस्तों आप लोग के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन। आई होप ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही यूजफुल रही होगी। इसी तरीके की और वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। साथ ही अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। किसी और टॉपिक पर अगर आप हमसे वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपका कोई ऐसा केस है कि आपके साथ कोई फ्रॉड हुआ और आपने उसके साथ क्या किया, कि किस तरीके से आप उस फ्रॉड से बचे, या ऐसी कोई स्टोरी है जो आप अपने और बाकी सब्सक्राइबर्स को बताना चाहते हैं तो वो स्टोरी भी आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी पर नीचे मेल मिल जाएगी, और या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर भी अप्रोच कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care.